दर्भंगा में MLC चुनाओं का बिगुल जैसे ही बज़ा सभी राजनितिक दलों के अंदर से विद्रों के स्वर उभरने लगे हैं बता दे की मधुबनी में MLC सुमन महा सेट ने खुला एलान कर दिया है कि भाज़पा के नेताओं को गड़ बंधन में निराश होना पड़ रहा है अगर जद्यू भाजपा को सीट नहीं देती है तो वह निर्दलिये चुनाओं लड़ेगी यही नहीं समर महा सेट ने भारती जन्ता पार्टी के कारकरताओं और परतिनिधियों की एक बैठक बुला कर जंग छेड़ दी है देखे एक रिपोर्ट मदुवनी के निर्वरतमान विधान पार्शत सुमानतुमार महा सेट ने चुनाओं लड़ने का ऐलान किया उन्होंने समवादाताओं को संबोधित करते हुए कहा कि इस बार वे किसी भी कीमत पर विधान परिशत का चुनाओं लड़ेंगे साथ में ये भी कहा कि अगर पार्टी नेत्रत ने अगर सीट के बटवारे में अपनी भूल सुधार नहीं की तो वे निर्दलिये चुनाओं लड़ेंगे पिशली बार भी पार्टी ने भूल सुधार कर उन्हें चुनाओं के मैदान में उतारा था और वे विजय भी हुए थे मीडिया कर्मियों को समुधित करते हुए उनने कहा कि NDA खास कर भाश्पा के कारकरताओं की रक्षा के लिए वे चुनाओं लड़ेंगे और ने कहा कि 2015 से 2021 तक विधान पार्शद रहकर जनपरती निधियों के मान सम्वान बढ़ाने के लिए संगर्स रत रहे हैं उसका लाव भी मिला है और ने कहा कि पार्टी ने एक साल पहले फिर से चुनाओं लड़ने की तैयारी करने को कहा था वे पूरे जोस खरोश के साथ मैदान में रहे त्रियस्तरिय पंचायत चुनाओं में इंडियों को सकरात्मक रूप से जिससे सफलता भी मिली थी ने वर्तमान पार्शद ने कहा कि इस बीच जब चुनाओं नस्दीक हुआ तो परदेश ने त्रित्व के द्वारा यह सीट जद्यू के खाते में चला गया इंडिये के अगोशित उमिदवार पहले भी विधान पार्शद रह चुके हैं लेकिन वह जद्यू के कुसोटी पर खरा नहीं उतर रहे जिसकारण एका एक एक इंडिये कारकरताओं का जुका हुआ है तथा चुनाओं लड़ने के लिए मैदान में डटे रहने का समर्थन किया इसका परिनाम है कि सैक्डो कारकरता आज इनके साथ कारकरम में उपस्तित हुए है तो वहीं दूसी तरफ से इंडिये के लिए भी खत्रे की घंटी है क्योंकि पुर्व MLC सुर्गे सुनील सिंग के पुत्र रंजीर सिंग चुनाव मैदान में ताल ठोकने के लिए तैयार है उन्हें आशवाशन भी मिल चुका है और वह छेतर में अपनी दाविदारी को प्रस्तुत करते हुए लोगों के दिलों में अपना दर्द और भावना को बनाने में सफल हो रहे हैं वहीं दूसरी तरफ जन्तागल यूनाइचेट से भारती जन्तापार्टी में शामिल हुए पुर्व बेनीपूर के विथायक सुनील चौधरी भी चुनाव मैदान में दमदार तरीके से खड़े हैं और सुन्तरों की माने तो सुनील चौधरी को इस बार टिकट मिलना लगभग तैमाना जा रहा है जिसके संभधा आज भुशना भी हो जाएगी वहीं लोजपा से अब विपिन पाठक जो पहले कॉंग्रेस से जुड़े थे अब MLC चुनाओं में भी अपना ताल ठोकने लगी है ऐसे में लोजपा कहीं न कहीं नुकसान में पहुंच सकती है बिस्पतिवार को विपिन पाठक लोजपा से अब MLC का परचा दाखिल करेंगे और इस समय लोजपा के कई बड़े नेता परदेश में पहुंचेंगे और यहीं से शुभारम होगी लेकिन लड़ाई एंडिये के अंदर है क्योंकि लोजपा के अंदर सरकार के साथ में है तो दूसी तरफ लोजपा बिहार सरकार के विरोध में इस परस्थिती में इंडिये को नुकसान पहुंच सकता है अब सवाल यह है कि दोनों में कौन सा उमिदवार इंडिये के लिए ज्यादा जरूरत मंद और जीतने वाला हो सकता है रंजीत सिंग या फिर सुनिल चौधरी को लेकर अंदर ही अंदर इंडिये में गुड़बंदी और विद्रो के स्वर उठने लगे है सूत्रों की माने तो बुदवार की देर शाम तक इंडिये के कटबंदन की बैठक के बाद यह तै हो जाएगा कि कौन कहां से चुनो लड़ेगा हाला कि इस बात की खुशना पहले ही हो चुकी है अगर हमको चुनाओ निर्दलिये रूप में भी लड़ना होगा अगर प्रदेश निक्तूत अगर हमारे वाद को नहीं सुनपाईगे उसके लिए भी हम तयार है आप चुनाओ लड़ेंगे पार्टी माने या नहीं माने पार्टी माने की पार्टी माने आपको मानूं है कि पुर्मे के भी दिवास अगर चुनाओं में जो सीट भारते जन्ता पार्टी को भिरना चाहिए था गजबनन दनको दिया गया था लेकिन बाद में पार्टी ने सुनाओ गया और ये पार्टी हमको भी तमाँदा है पुरे जिदा के अब तो एक लिए तो एंडिये के उमिडवार लिश्चित रूप से सोच समझते कारकरता के बनोभाव के अनूप जो हमारे मत दाता हैं के बनोभाव के अनूप पर्देश कमीटी को निर्ने लेना चाहिए बाकी हमारे पर्टेश कारकरता है आज जनपर्दियों के सम्मार के लिए हमारे जनपर्दी आज अग्रिम पंगिन में खरा है और किसी भी स्थिति में ये सिट एंडिये के खाता में उमिडवार को जब तक बदलते नहीं है जब मैं पर्देश में तुम को अरा करता हूं यदि ये स्थी एंडियों को बचाना है तो निश्टुप से उन्पर बिचार करना चाहिए और जो हमारा कारका रहा छो साल का निश्टुप से आज हरे कारकरता के मन में ये जोस जगा हुआ है यगर सुमन जी को ये प्रिकत मिलती है तो निश्टुप से एंडियों यहां मुद्पर बोर्चे चीप कर जाएगी इसलिए वैसरी कारकरतों से अज पूरा रनीती आगे का चुनाव करने दिश्टुप समय भी नहीं है रनीती बनाने के लिए पुड़े कारकरता के साथ हम है बस इतना ही मेरा करना करने बाद ह और विद्रों के स्वर उठने लगे हैं सूत्रों की माने तो बुद्वार की देर शाम तक एंडिये के कटबंदन की बैठक के बाद यह तै हो जाएगा कि कौन कहां से चुनाव लड़ेगा हाला कि इस बात की घुशना पहले ही हो चुकी है कि कौन से सीच कौन से दल लड़ लेकिन आज दर्भंगा और मदुबनी के संभावित सीच की घुशना हो सकती है उमीद जताई जा रही है कि सुनील चौदरी को दर्भंगा से मलसी का उम्यदवार बनाया जा सकता है वहीं आपको बता दें कि इससे संबंधित खबरों पर हमारी पैनी नजर लगातार बनी रहेगी कि मलसी जुनाव में कौन से उम्यदवार सक्चम है और कौन दमखम के साथ मैदान न उतरेंगे बीडियो रिपोर्ट बिहार मितला नियूस